Hello everyone, welcome to YES Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आप लोग के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ गई है कि आप लोग की जो mp si और mp police की भर्ती अब बहुत ही जल्द देखने को मिल सकती है और इसमें बहुत बड़ा बदलाव भी किया गया है। एक नोटिस ऑफिशियली जारी की गई, उसमें बताया गया कि आप लोग के कितने नंबर का पेपर होगा, कितने नंबर का फिजिकल होगा और कितने नंबर का रिटर्न यानी लिखित परीक्षा आप लोग को mp si और mp police exam में लिया जाएगा। कुछ दिन पहले मामा शिवराज सिंह चौहान ने, यानी आप लोग के जो भावी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं, उनके द्वारा घोषणा की गई थी आप लोग के जो 50% अंक होंगे लिखित परीक्षा के होंगे mp police और 50% आप लोग के लिखित परीक्षा के होंगे। बस घोषणा किए थे कि इसमें आप लोग के mp police exam में, लेकिन अब mp si में भी बदलाव होने जा रहा है फिजिकल एग्जाम को लेकर और साथ साथ लिखित एग्जाम को लेकर। आइए जानते हैं आप लोग कितने पेपर होगा, कितने का क्या होगा और यह नोटिस आप लोग के ऑफिशियली कहाँ पर जारी की गई है। और वीडियो को ध्यान से देखिएगा तो आप लोग जितने भी मन में डाउट होगा आप लोग का सभी क्लियर हो जाएगा। साथ ही साथ जो भी सवाल होगा आप लोग कमेंट भी कर सकते हैं वीडियो देखने के बाद, या आप लोग इंस्टाग्राम पे आके मैसेज छोड़ दीजिए, आप लोग को रिप्लाई जरूर कर दिया जाएगा। सभी की लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। चलिए देख लेते हैं जो आप लोग के ऑफिशियल नोटिस जारी की है, आप लोग क्या क्या जारी किया गया है। आप लोग बता दूं ये जो आप लोग के ऑफिशियल नोटिस है ये आप लोग देख सकते हैं, बहुत दिनों से वायरल नहीं होता, आज के दिन आप लोग का ये नोटिस वायरल हो गया है। आप लोग बता दूं ये जो नोटिस है आप लोग को गुप्त तरीके से भेजा जाता है। 24/6/2022 को, ध्यान दीजिएगा 24/6/2022 को ये नोटिस जारी की गई है। कब? 24/6/2022 को यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नोटिस जारी की गई है। ये जारी किया गया पीएचक्यू के द्वारा, किसके द्वारा? पुलिस मुख्यालय मध्य प्रदेश यानी भोपाल, पुलिस हेडक्वार्टर मध्य प्रदेश भोपाल के द्वारा यह नोटिस जारी की गई। यहाँ पे दिनांक आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं 24/6/2022 को जारी की गई, लेकिन आज यह वायरल हो रही है। लेकिन ये नोटिस जो है सत्य है, यह नोटिस जो है डिपार्टमेंटल होती हैं क्योंकि विभाग टू विभाग भेजी जाती हैं। आप लोग को व्यापम के ऑफिशियल वेबसाइट पर यह नोटिस नहीं मिलेगी, ध्यान दीजिएगा। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि ऑफिशियल नहीं, ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं दिखाया है, लेकिन यह डिपार्टमेंटल यानी विभाग टू विभाग यह नोटिस भेजी जाती है। आप मध्य प्रदेश में आप लोग पता है कि आचार संहिता लगा है, यह जो भी मीटिंग होती है, चाहे कैबिनेट के द्वारा मीटिंग होती है, चाहे आप लोग के विभाग पुलिस विभाग के द्वारा मीटिंग होती है, तो यह मीटिंग गुप्त रखी जाती है क्योंकि आचार संहिता लगा हुआ है। ठीक है, इस बात का जरूर ध्यान रखें। इसमें लिखा गया, आप लोग पढ़ रहे थे, अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक प्रशासन गुप्त वार्ता, ध्यान दीजिएगा इसमें लिखा है गुप्त वार्ता प्रशिक्षण और दूरसंचार पुलिस मुख्यालय भोपाल। विषय में ध्यान दीजिएगा, विषय लिखा है माननीय मुख्यमंत्री जी ने घोषणा के पालन में अराजपत्रि तृतीय श्रेणी की सीधी भर्ती हेतु नियमों का निर्धारण, यानी मुख्यमंत्री जो है शिवराज सिंह चौहान पहले ही घोषणा किए थे जो आप लोगों को पुलिस भर्ती परीक्षा में पचास परसेंट अंक जुड़ेगा, उसी के लेकर यह विषय में लिखा गया, यानी किसी भी डिपार्टमेंटल को विभाग को भेजा गया है। माननीय मुख्यमंत्री महोदय द्वारा दिनांक सत्ताईस तीन दो हज़ार बाईस को कब घोषणा की गई थी? सत्ताईस तीन दो हज़ार बाईस को की घोषणा के पुलिस भर्ती परीक्षा में शारीरिक परीक्षा के पचास प्रतिशत अंक निर्धारित किए जाएंगे, उसी को पालन करने हेतु यह नोटिस जारी की गई है। इसमें लिखा है कि पालन में अराजपत्रित तृतीय श्रेणी के तत्कालीन एवं गैर तत्कालीन सर्व संवर्गों की सीधी भर्ती हेतु सूबेदार, सहायक उप निरीक्षक अ आरक्षक जीडी की सीधी भर्ती हेतु जीओपी का निर्धारण किया जाना है। साथ ही उप निरीक्षक निरीक्षकों की भर्ती के संबंध में प्रचलित शासनादेश में संशोधित भी आवश्यक होगा। इस संबंध में मध्य प्रदेश शासन संशोधित नवीन जीओपी के प्रारूप में हिंदी व अंग्रेजी में संलग्न है। और इसमें बताया भी गया है आप लोगों को जो जीडी के यानी पुलिस के आप लोग के पद होंगे कैसे होंगे, कितने नंबर का जुड़ेगा, ध्यान दीजिएगा। अब पुलिस के जो आप लोग का पेपर 100 नंबर का होता था, अब आप लोग का 200 नंबर का होगा जो पुलिस का पेपर होता है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे लिखा है, देखो आरक्षक जीडी के नवीन जीओपी जो लिखा है, लिखित परीक्षा जिसको लिख आप लोग रिटर्न बोलते हैं, जो व्यापम के द्वारा जाता है, 100 अंक का होगा, उसमें आप लोग के 50% अंक जुड़ेंगे। शारीरिक दक्षता यानी फिजिकल जो आप लोग का होता था, अब 100 अंक फिजिकल के होंगे जिसमें 50% अंक जुड़ेंगे, यानी पचास परसेंट, पचास परसेंट अंक आप लोग के लिखित परीक्षा के, 50% अंक जो होंगे आप लोग के फिजिकल एग्जाम फिजिकल के जुड़ेंगे। टोटल आप लोग का जो है मार्किंग की जाएगी, यानी जो आप लोग को मेरिट बनेगी 200 नंबर पर आप लोग की पुलिस एग्जाम में मेरिट आप लोग को देखने को मिलने वाली है। ठीक है, इस बात का आप लोग जरूर ध्यान रखें। और साथ ही साथ उप निरीक्षक यानी एसआई की बात करें, एसआई की बात कोई नहीं कर रहा था, एसआई की बात करें, एसआई परीक्षा में संशोधन किया गया है। लिखित परीक्षा आप लोग का 600 नंबर का होगा। पहले कितने की होती थी, I hope सभी लोग पता होगा। पहले जो ये परीक्षा होती थी 200 नंबर की होती थी, अब यह लिखित परीक्षा जो है 600 अंक का होगा, जिसमें आप लोग को 80% अंक पर मार्किंग की जाएगी। वहीं शारीरिक दक्षता परीक्षा यानी फिजिकल जो आप लोग का 100 नंबर का होगा, उसमें 13.3% अंक से मार्किंग की जाएगी। साक्षात्कार यानी इंटरव्यू जो पहले आप लोग का 10 नंबर का होता था, अब उसको बढ़ाकर 50 नंबर कर दिया जाएगा, कर दिया गया है, जिसमें आप लोग को 6.7% अंक जुड़े जाएंगे। यानी टोटल जो आप लोग के मेरिट बनेगी वो 750 अंक पर बनेगी। ध्यान दीजिएगा, पहले जो आप लोग की मेरिट बनती थी 210 अंक पर बनती थी, यानी 200 का पेपर 10 नंबर का इंटरव्यू होता था। अब जो मर, म, जो बनेगी मेरिट बनेगी आप लोग को 750 पर देखने को मिलने वाली है, टोटल जो मेरिट बनेगी। ध्यान दीजिएगा। साथ ही साथ आप लोग को ये भी बताना चाहता हूँ कि आप लोग जो mp si यानी जो उपनिरीक्षक की जो भर्ती होने वाली है, उसमें आप लोग को दोगुना पद कर दिए गए हैं। एक न्यूज़ आ रही है, सोर्स से न्यूज़ आ रही है कि आप लोग जो पहले जो आप लोग की भर्ती परीक्षा चल रही थी, आप लोग को 330 या 320 पदों पर भर्ती चल रही थी, अब इसको बढ़ाकर समथिंग आप लोग को 630 या 700 समथिंग कर दिया गया आप लोगों को पोस्ट पर। यानी mp si भर्ती जो है आप लोग छः साढ़े छः सात सौ भर्ती आप लोग को जैसे ही नोटिफिकेशन जारी होगा इसमें छः साढ़े छः सौ पद आप लोग को बढ़ते हुए दिख रहे हैं। पहले 330 पर भर्ती होने वाली थी, अब आप लोग को 630 या 650 के प्लस आप लोग को भर्ती इसमें आप लोग को नंबर ऑफ पोस्ट दिखने वाले हैं। आप लोग तैयार रहिए। लेकिन अभी ऑफिशियल नोटिस में ये नहीं बताया गया है, जैसे ही व्यापम के द्वारा ऑफिशियल नोटिस जारी की गई तो आप लोग को बताया जाएगा जो आप लोग की लिखित परीक्षा आप लोग को ये क्या नाम है, mp si में, mp si की बात करें 600 अंक का पेपर होगा, इसमें 3 नंबर के एक क्वेश्चन पूछे जाएंगे या आप लोगों को दो दो सौ अंक का पेपर होगा, दो दो नंबर का एक एक क्वेश्चन होगा, कैसे होगा, एग्जाम पैटर्न क्या होगा, कितने नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, कितने टाइमिंग दी जाएगी। जैसे छः सौ नंबर का आप लोगों का पेपर कर दिया गया है लिखित परीक्षा का, अब उस पर डिपेंड करेगा, जैसे एग्जाम पैटर्न आएगा और व्यापम के ऑफिशियल नोटिस में उसके अनुसार आप लोग को बता दिया जाएगा। जैसे ही आचार संहिता, सबसे, सबसे बड़ी बात है आचार संहिता लगा हुआ है, कुछ नया जारी नहीं किया जा सकता है, इसलिए आप लोग को 19 जुलाई, 19 जैसे नगर निगम चुनाव होते हैं आप लोग को नगर निगम के 19 जुलाई के बाद जैसे रिजल्ट घोषित किए जाते हैं नगर निगम के, और उसके बाद आप लोग का जो है ये इसका एग्जाम पैटर्न आप लोग को घोषित कर दिया जाएगा और नंबर ऑफ पोस्ट भी बता दिया जाएगा। जैसे अभी आप लोग को वायरल हो रहा है कि सोर्स से पता चल रहा है कि आप लोग इतने भर्ती होने वाली है, उस समय आप लोग को ऑफिशियली कर दिया जाएगा। ठीक है, ये है बहुत महत्वपूर्ण अपडेट, आप लोग जरूर ध्यान दीजिएगा। आप लोग तैयार हो जाइए क्योंकि मामा शिवराज सिंह चौहान अब तैयार हो चुके हैं। क्योंकि क्यों तैयार हो चुके हैं? क्योंकि 2023 में ध्यान दीजिएगा, 2023 में एमपी में विधानसभा चुनाव है, एमपी में विधानसभा चुनाव है और 2024 में लोकसभा चुनाव है। ध्यान दीजिएगा, ये सब नहीं करना पड़ेगा तो बहुत ही बच्चे नाराज़ वैसे ही चल रहे हैं और, और नाराज़ हो जाएंगे तो भर्ती प्रक्रिया जारी जारी रखना उनकी बड़ी बात है और प्रेशर भी है एक तरह से मान ले सकते हैं, दबाव भी है पूरे सरकार पर। इसलिए यह भर्ती प्रक्रिया जल्दी से जल्द आप लोग को अगस्त में होगी। आप लोग सोच रहे होंगे कि आप लोग को परीक्षा कब हो जाएगी, अगस्त में आप लोग का नोटिफिकेशन जारी कर दिया, ध्यान दीजिएगा मैं बता दे रहा हूँ आप लोग को, अगस्त में आप लोग का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। अक्टूबर, ध्यान दीजिएगा, वो अक्टूबर प्लस नवंबर में आप लोग का एग्जाम हर हालत में ले लिया जाएगा और आप लोग को जो रिजल्ट जारी किया जाएगा आप लोग को दिसंबर या जनवरी में आप लोग का इसका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा और फिजिकल आप लोग को फरवरी में ले लिया जाएगा। मार्च में आप लोग को फिर फिजिकल इसका आप लोग का रिजल्ट जारी कर दिया, फिजिकल सब तीनों प्रारूप का, चाहे फिर लिखित परीक्षा इंटरव्यू सब का रिजल्ट जारी किया जाएगा। आप लोग अप्रैल मार्च में आप लोग का समथिंग आप लोग का ट्रेनिंग भी हो जाएगी। ज्वाइनिंग जो है आप लोग को अप्रैल या अप्रैल या मई में आप लोग को ज्वाइनिंग भी mp si में मिल जाएगी। इस बात का आप लोग जरूर ध्यान रखें। इतने टाइम है नहीं आप लोग को दिसंबर तक है, समझ समझ लीजिए दिसंबर में तक आप लोग टाइम है, अक्टूबर नवंबर में आप लोग का पेपर हर हालत में ले लिया जाएगा। तो ये रहे महत्वपूर्ण अपडेट। जो भी आप लोग को सवाल हो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आप लोग तैयारी भी इस चैनल पर करवाई जाएगी। जो भी महत्वपूर्ण वीडियो आती रहेंगी किसी भी सब्जेक्ट में आप लोग उसको जरूर देखते जाइएगा। ठीक है, हिंदी की खासकर आप लोग हिंदी पर जरूर ध्यान दीजिएगा, हिंदी की भी, भी बहुत महत्वपूर्ण वीडियो आप लोग को देखने को मिलने वाली है। ठीक है, आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, जुड़े रहिए, आ नहीं इधर उधर चैनल से घूमना है तो घूमते रहिए आप लोग। ठीक है, धन्यवाद।